हेलो अस्सलाम वालेकुम welcome to the latest episode of Tapiyay Pakistan का वाहिद Sports शो जिसमें आपको पाकिस्तानी Sports से रिलेटेड हर किस्म की न्यूज़ और एनालिसिस मिलता है। तो let's start today's episode with athletics. Athletics से बहुत अच्छी खबर है कि पाकिस्तान के Sajar Abbas जो हैं उन्होंने नेशनल रिकॉर्ड बनाया है by clocking ten point three seven seconds in the hundred meter race in the Asian Athletics Championship which are currently being held in Thailand. और ये बहुत बड़ी बात है कि उन्होंने इतने अच्छा भागे हैं और उन्होंने सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर ली। ऑल्दो सेमीफाइनल के अंदर वो जो है फाइनल के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाए, सेमीफाइनल में उनकी fourth position I, but despite all the environment in which he has played and he is grown up, तो उसमें उनके लिए ये अचीवमेंट अचीव करना बहुत बड़ी बात है, because कोई प्रॉपर ट्रैक्स नहीं है, कोई प्रॉपर उस तरह की कोचिंग नहीं है, कोई फैसिलिटी नहीं है, कोई फिजियोज नहीं है। डिस्पाइट ऑल these constraints उन्होंने इतना अच्छा परफॉर्म किया है, तो ये बहुत अच्छी बात है और काफ़ी अच्छी अचीवमेंट है। और जो सेमीफाइनल में भी उनका टाइम था वो ten point four five seconds था, ऑल्दो लाइक वो उससे थोड़ा ही कम था जो उन्होंने हीट वन में अचीव किया था, बट स्टिल बहुत बहुत मुबारक हो कि उन्होंने नेशनल रिकॉर्ड बनाया और now is the fastest Pakistani athlete. और इसके साथ साथ के यही बताते चलें कि इससे पहले जो है वो कॉमनवेल्थ गेम्स में इन्होंने इन्हीं का पहले रिकॉर्ड था, वो ten point three eight seconds का था जो इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स के हंड्रेड मीटर के फाइनल इवेंट के दौरान अचीव किया था। सो ऑब्वियसली उससे एक इम्प्रूवमेंट है। ऑल्दो लाइक इन्होंने जो इस्लामिक सॉलिडारिटी गेम्स हुई थी अभी कुछ अर्सा पहले टर्की में, उसमें इन्होंने ten point two five seconds भी क्लॉक किया था, बट और वो उस टाइम इनका पर्सनल बेस्ट था और पाकिस्तान का भी बेस्ट टाइम था in hundred metre races, but because World Athletics Federation ने वहाँ पे टाइमिंग डिस्क्रिपेंसीज की वजह से उसको नहीं एक्सेप्ट किया था, तो that is the reason why कि वो टाइम कंसिडर नहीं होता। सो now जब इन्होंने ये एशियन एथलेटिक्स चैम्पियनशिप में ten point three seven clock किया है तो it has become his fastest time and Pakistan fastest time in athletics. So बहुत बहुत मुबारक हो, काफ़ी अचीवमेंट की बात है, because जिन हालात में इन्होंने ये अचीव किया है तो ये बहुत अचीवमेंट की बात है। सो एथलेटिक्स से मूव ऑन करते हैं Cricket पे। Cricket में पाकिस्तान श्रीलंका की टेस्ट सीरीज संडे से स्टार्ट हो रही है, तो उसका हमने कहा कि आपको एक प्रीव्यू दे दें। उसके प्रीव्यू की यही बात है कि अभी वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप का नया साइकिल स्टार्ट हो रहा है, जो कि वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप का साइकिल अगर आपको नहीं पता तो दो साल पे मुहीत होता है, जिसमें आपने छः सीरीज़ तीन होम और तीन अवे की बेसिस पे खेलनी होती हैं और उसकी बेसिस पे एक रैंकिंग पॉइंट्स टेबल स्टैब्लिश होता है जिसकी टॉप टू टीम्स आखिर में फ़ाइनल खेलती हैं। तो अब उसका नया साइकिल स्टार्ट हो रहा है, तो ये दोबारा से पाकिस्तान के लिए मौका है कि वो वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप में अच्छी कारकर्दगी दिखाए और फाइनल के लिए क्वालिफाई करे। क्योंकि जो पिछली वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप थी उसमें पाकिस्तान की कारकर्दगी जो है वो बिल्कुल अच्छी नहीं थी। ऑल्दो क्योंकि उस टेस्ट चैम्पियनशिप में पाकिस्तान की जो होम सीरीज़ थी against teams like Australia, England, New Zealand होनी थी, पाकिस्तान के होम पे होनी थी, तो ये समझा जा रहा था कि पाकिस्तान को रिलेटिवली आसान अवे फिक्सचर्स मिले हैं और जो होम फिक्सचर्स भी हैं वो बेशक मजबूत टीमों के ख़िलाफ़ हैं, बट उन फिक्सचर्स में पाकिस्तान को एडवांटेज होगा क्योंकि पाकिस्तान होम कंडीशंस में खेल रहा होगा, तो पाकिस्तान के लिए फ़ाइनल के लिए क्वालिफाई करना आसान होगा। लेकिन इस तरह नहीं हुआ, पाकिस्तान ने होम सीज़न में बिल्कुल परफॉर्म अच्छा नहीं किया, कोई टेस्ट मैच नहीं जीत सका, सिर्फ दो टेस्ट मैच न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ ड्रॉ कर सके और ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ दो टेस्ट मैच ड्रॉ किए, बाकी ऑस्ट्रेलिया से भी टेस्ट मैच हारे, इंग्लैंड से भी टेस्ट सीरीज़ हारे, वो थ्री ज़ीरो हारे। तो इन टर्म्स ऑफ that Pakistan की कोई अच्छी कारकर्दगी नहीं थी। तो पाकिस्तान उम्मीद कर रहा होगा कि अब ये जो नया टेस्ट साइकिल है इसमें अच्छी परफॉर्मेंस दे। पाकिस्तान की जो टीम लग रही है वो यकीनन मजबूत होगी है शाहीन शाह अफरीदी के वापस आने से, नसीम शाह भी हैं, हसन अली का भी काउंटी चैम्पियनशिप अच्छा है। शाहीन का बताता चलूँ कि उनको सिर्फ एक विकेट चाहिए सौ टेस्ट विकेट्स मुकम्मल करने के लिए, तो इन टर्म्स ऑफ that ये उनके लिए एक अच्छा माइलस्टोन होगा। और काफ़ी अच्छा लग रहा है कि गाल के स्टेडियम में ही एक साल पहले शाहीन जो है वो इंजर्ड हुए थे श्रीलंका के ख़िलाफ़ टेस्ट Cricket खेलते हुए, जिसकी वजह से उनको चार पाँच महीने के लिए Cricket से बाहर होना पड़ा था। तो अब वो वापस आ रहे हैं और टेस्ट Cricket में वापस आ रहे हैं, तो ये बहुत खुश आइंद बात है और हम उम्मीद करते हैं कि वो टेस्ट Cricket में बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे। एज़ फार एज़ पाकिस्तान की जो प्लेइंग इलेवन कंसर्न है तो उसमें एक तो डिबेट विकेट कीपर की है कि क्या सरफराज अहमद खेलेंगे या मोहम्मद रिजवान खेलेंगे, because अगर आप in terms of batting form देखें तो अभी पिछले जो टेस्ट मैचेस हुए हैं उसमें रिजवान सरफराज अहमद ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है और रन्स भी स्कोर किए हैं और स्पिनिंग कंडीशंस में वो काफ़ी अच्छे जाने माने खिलाड़ी हैं, उनका रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा है श्रीलंका में। पर अगर आप कीपिंग की बात करें तो कीपिंग वाइज सरफराज अहमद ने काफ़ी कुछ स्टंपिंग भी मिस किए, कैच भी ड्रॉप किए। तो अब ये डिबेट बेसिकली इसमें आ गई है कि क्या आप बेहतर कीपर खिलाएंगे या बेहतर बैटर खिलाएंगे, तो it it's up to them. But उसमें अब यही देखने वाली बात है कि क्या पाकिस्तान, because कई दफ़ा होता है कि आप बैटिंग में बेशक अगर अच्छी कारकर्दगी दिखा भी देते हैं, लेकिन अगर आप कीपिंग में दो कैच इंपॉर्टेंट छोड़ देते हैं तो वो आपकी बैटिंग की जो कारकर्दगी है वो बिल्कुल नलीफाई हो जाती है। तो इन टर्म्स ऑफ that अब ये इंटरेस्टिंग चॉइस होगी कि पाकिस्तानी टीम जो है वो किसके साथ जाती है, रिजवान के साथ जाती है या सरफराज के साथ जाती है। But personally I do think कि टेस्ट Cricket में you need a good wicket keeper because catches जो हैं, स्टंपिंग जो हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, स्पेशली श्रीलंका जैसी जगह, गाल जैसी विकेट में श्रीलंका में जहाँ पे टर्न हो रही होगी तो वहाँ पे और ज़्यादा आपको चांसेस को अवेल करना होता है बिकॉज़ एक आध चांस भी अगर आप मिस कर दें तो वो बिकॉज़ मार्जिन ऑफ डिफरेंस बहुत थोड़ा होता है तो एक भी चांस अगर मिस हो जाए तो वो सारा जो आपका मैच का पानसा है वो पलट जाता है। तो एक तो ये हमें देखना होगा कि पाकिस्तान किस तरह जाता है। बाकी जो दूसरी है कि नंबर थ्री पे कौन खेलेगा, अब्दुल्ला शफीक खेलेंगे या शान मसूद खेलेंगे या हुरैरा को टेस्ट डेब्यू मिलेगा। हुरैरा को टेस्ट डेब्यू तो मुझे मुश्किल लगता है, बट ज़्यादा जो चांस है वो यही है कि शान मसूद नंबर तीन पे खेलेंगे। बट I would prefer कि अगर शान मसूद और इमाम ओपन करें और अब्दुल्ला शफीक नंबर तीन पे खेलें तो वो एक लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्ट के तौर पे पाकिस्तान के लिए एक बेहतर ऑप्शन होगी because Abdullah will be a better suited player at number three. But overall ये पाकिस्तान के लिए डिलेमाज हैं। एक पाकिस्तान का और जो डिलेमा है वो नंबर आठ पे है कि वो मोहम्मद नवाज़ को खिलाएंगे या फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर खिलाएंगे, तो उसमें it depends on the wicket because Galle है, श्रीलंका है, तो it will be a spinning track, तो the chances are in favour that एक स्पिनर स्पिन बॉलिंग ऑलराउंडर खेलेगा ताकि जो स्पिन को मैक्सिमम एक्सप्लॉइट कर सके। एज फार एज श्रीलंका की टीम कंसर्न है तो उनको भी इंजरी कंसर्न है, उनके जो कप्तान है दमेश करुणारत्ने वो इंजर्ड हैं, cricket वर्ल्ड कप क्वालिफायर का फाइनल भी नहीं खेल पाए थे। ऑल्दो उनको स्क्वाड में तो उन्होंने नेम किया है, but it will be interesting to see whether he plays और he gets fit for the test match और he plays in the test match. और बाकी उनकी जो टीम है it's pretty much settled, उसमें उनके जो लाहिरू कुमारा हैं, उनके स्ट्राइक फास्ट बॉलर हैं वो इंजर्ड हैं, तो he is out of the first test, तो it will be a setback. तो फिर वो it will we will see के वेदर रजीता प्लेज और एनीवन एल्स प्लेज। और उनके they have added Sri Lanka an off-spin bowling all-rounder Mani Singhe to their squad. So it will be interesting to see कि जयसूर्या के साथ क्या वो उसको टेस्ट डेब्यू देते हैं या फिर किसी पुराने ही एक्सपीरियंस प्लेयर के साथ जाते हैं। But overall I do think कि काफ़ी इंटरेस्टिंग टेस्ट सीरीज़ होगी। There is not very much between the two sides, specially considering कि श्रीलंका के होम कंडीशंस में हो रहा है, तो we can hope and look forward to a very exciting test series. So now that we have previewed the Pakistan versus Sri Lanka test series, so we will move on to esports. Gaming में पाकिस्तान ने पिछले हफ्ते बहुत बड़ा इवेंट जीता है, टेकन सेवन नेशंस कप जो रियाद सऊदी अरेबिया में हो रहा था, वो टीम टूर्नामेंट था, वो पाकिस्तान ने जीता है। अरसलान ऐश, इमरान खान और आतिफ भट्ट पे कॉम्प्रोमाइज़ थी पाकिस्तान का तीन तीन मेंबर स्क्वाड, और तीन मेंबर स्क्वाड ने बहुत बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा किया सारे टूर्नामेंट में और उन्होंने वो टूर्नामेंट अपने नाम किया और इनको वन मिलियन डॉलर की प्राइज़ मनी मिली है, तो which is a huge achievement considering कि पाकिस्तान में एक कल्चर है जिसमें गेमिंग को बहुत डिस्करेज किया जाता है, लोगों को कहा जाता है कि ये तो आप वक्त ज़ाया कर रहे हैं, फिर और मसले हैं जिस तरह लोड शेडिंग होती है, और उसकी वजह से लोगों को वेट बहुत करना पड़ता है कि वो लाइट आए ना आए, और इस तरह के इश्यूज़ हैं। लोगों के पास पैसे नहीं होते because ज़्यादातर जो इस तरह की गेम्स खेलते हैं वो बहुत कोई फ्लुएंट बैकग्राउंड से नहीं होते, तो उनको वो गेम खेलने के लिए भी गेम्स हराना पड़ती हैं लोगों को ताकि उनको वो टोकन के पैसे ना देने पड़ें। तो इस तरह की बहुत सारी मुश्किलात के बावजूद इन लोगों ने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है। तो इन लोगों को जितनी आप दाद दें, जितनी इनकी आप अप्रिसिएशन करें, वो कम होगी। तो हम इनको बहुत बहुत मुबारकबाद देते हैं। इन्होंने फ़ाइनल में साउथ कोरिया को थ्री टू से हराया, सेमीफाइनल में इन्होंने यूनाइटेड किंगडम को टू वन से शिकस्त दी। जो ग्रुप राउंड के मैचेस थे उसमें इन्होंने जापान, सऊदी अरेबिया और इस तरह की टीम्स को शिकस्त दी जहाँ पे गेमिंग कल्चर बहुत प्रेवलेंट है। स्पेशली अगर आप बात करें साउथ कोरिया या जापान की, तो वहाँ पे गेमिंग का जो कल्चर है वो बहुत ज़्यादा एडवांस्ड है और वो बहुत ज़्यादा गेमिंग की फैसिलिटीज़ भी उनके पास होती हैं और वो बहुत अच्छा इसमें परफॉर्म करते हैं। तो इस लिहाज से ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है, हमें इनकी बहुत ज़्यादा इनको अप्रिशिएट करना चाहिए और we need to create more an environment जहाँ पे ई Sports और इस तरह की जो एक्टिविटीज़ हैं वो लोग उनमें ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा ले सकें और उनको ज़्यादा मौके मिलें, because ये एक अच्छा ज़रिया है कि आप अपना जो ह्यूमन रिसोर्स है, इतना बड़ा हमारा मुल्क है, उसको हम डाइवर्सिफाई कर सकें, ना सिर्फ हम उनको एक मखसूस जो बॉक्सेस हैं उनके अंदर महदूद करें। From moving on from e sports, हम बात करेंगे अब पाकिस्तान की जो स्पोर्टिंग बॉडीज़ हैं उनकी थोड़ी सी। अभी पाकिस्तान की जो वुमेंस football टीम है उनको फीफा विंडो में सिंगापुर के साथ उनके दो football फ्रेंडली मैचेस का ऑर्गेनाइज Pakistan Football फेडरेशन ने एग्री कर लिया था। बट इशू क्या हुआ कि पाकिस्तान का जो Sports बोर्ड है उसको जब Pakistan Football फेडरेशन ने अप्लाई किया एनओसी के लिए, तो उन्होंने कहा कि जी आपने हमें छः हफ्ते पहले क्यों नहीं बताया। हालांकि इस तरह की जो सीरीज़ होती हैं इनमें बहुत सारे टेक्निकल डिलेज और लॉजिस्टिकल इश्यूज़ होते हैं जिसकी वजह से बिल्कुल लास्ट मिनट पे आपको पता चलता है कि क्या मैचेस होंगे नहीं होंगे, availability and so many issues जिनकी वजह से आपको एग्जैक्टली नहीं पता होता कि किस दिन मैच होगा। तो इसलिए ये तो बहुत ही फार फेच्ड आपने सोच लिया कि आपको छः हफ्ते पहले ही बता दिया जाएगा कि जी किस दिन मैच होंगे, कब होंगे। तो उस पर पाकिस्तान Sports बोर्ड ने इशू खड़ा कर दिया कि आपने हमें छः हफ्ते पहले बताया होता तो फिर हम आपकी प्रोसेस करके और वो सारी चीज़ें करते। तो उसके बाद जब शोर मचा इसका Twitter पे और लोगों ने इसको पॉइंट आउट किया, तो फिर ये हुआ कि जो प्राइम मिनिस्टर की स्पेशल असिस्टेंट है शज़ा फ़ातिमा ख्वाजा, उन्होंने बीच में पढ़ी और उन्होंने फिर मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर और पाकिस्तान Sports बोर्ड और जो इंटर प्रोविंशियल प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन मिनिस्ट्री है उनको ऑन बोर्ड लिया और उनसे दो दिन के अंदर वो अप्रूव करवा लिया एनओसी। तो the point that I was trying to come to was कि ये जो पाकिस्तान Sports बोर्ड है या जो मिनिस्ट्री है इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन के जिसके अंदर Sports बॉडीज़ आती हैं, ये बिला वजह की लूप होल्स और बिला वजह के मसले क्रिएट करते हैं पाकिस्तानी Sports बॉडीज़ के लिए, इंस्टीट्यूशंस के लिए। Because आप football फेडरेशन होगी या और भी जितनी स्पोर्टिंग बॉडीज़ हैं उनको आप बहुत निग्लिजिबल पैसे दे रहे हैं जिस पे, या अगर उनको पैसे जो उनके बनते हैं वो भी नहीं दिए जाते टाइम पे, और जिसके जिससे वो अपने Sports इवेंट्स और उन चीज़ों को एक स्टैंडर्ड मेंटेन कर सकें। तो आप इस तरह की जो मसले क्रिएट करते हैं उनकी कोई लॉजिक नहीं है। और उसमें यही होता है कि वो फिर टीम्स जो हैं वो देर से पहुंचती हैं, एक जो उन्होंने ट्रैवल दो दिन पहले कर लेना था वो उनको बिल्कुल लास्ट मिनट पे होता है। प्लेयर्स भी साइकोलॉजिकल टेंशन का शिकार हो जाते हैं कि पता नहीं हम जाएंगे नहीं जाएंगे। तो ये बहुत सारे मसले मसाइल हैं जो कि सिर्फ ये जो हमारे फजूल के ब्यूरोक्रेटिक स्ट्रक्चर्स हमने रखे हुए हैं इनकी वजह से वो खिलाड़ियों पे और जो Sports फेडरेशंस हैं वो एमी क्रंच में आती हैं। और इसकी वजह से हम पहले भी देखा है कि बहुत सारी हमारी स्पोर्टिंग बॉडीज़ पे इसकी वजह से बैन लग गए हैं। तो I do think कि हमें इन जो स्पोर्टिंग बॉडीज़ हैं इनको एक तो इनको रिस्ट्रक्चर करने की ज़रूरत है, इनसे जो गवर्नमेंट का रोल है उसको बहुत मिनिमाइज़ करने की ज़रूरत है, because government इन चीज़ों को मैनेज नहीं कर सकती एफिशिएंटली। गवर्नमेंट का काम सिर्फ पॉलिसी देना है, पॉलिसी दे, because आप इतने फ़ंड तो पहले ही कोई नहीं दे रहे, अगर कोई फ़ंड थोड़े बहुत दे रहे हैं तो वो फिर आपकी एहसान नहीं करे, वो उनका राइट है। तो इसलिए ये जो पाकिस्तान की स्पोर्टिंग बॉडीज़ हैं, पाकिस्तान Sports बोर्ड हो गया, पाकिस्तान ओलंपिक कमेटी हो गई, ये इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन मिनिस्ट्री होगी, इनको रिफॉर्म करने की ज़रूरत है ताकि ये जो इस तरह के एनओसी के इश्यूज़ हैं ये ना रेज़ हों। लाइक इसकी एग्जांपल अभी कोई दे रहा था कि जी ई Sports में भी गवर्नमेंट को आना चाहिए, बट उसमें क्या मसला है कि अगर ई Sports में भी गवर्नमेंट आ गई तो फिर क्या होगा कि एक ऊपर कोई ब्यूरोक्रेट बैठ जाएंगे या कोई जनरल साहब आके बैठ जाएंगे जिनको ना ई Sports का पता होगा ना उनको गेमिंग के बारे में कुछ पता होगा, और वो फिर लड़कों को करेंगे कि जी आप ये करें या वो करें, और फजूल की वो अपनी चौधराहट और इंस्ट्रक्शंस देने की कोशिश करेंगे जिसका कोई को प्रोडक्टिव फ़ायदा नहीं होगा, और उल्टा जो ई Sports तो थोड़ी बहुत अगर प्रोग्रेस कर रही है वो भी ख़त्म हो जाएगी। इसी तरह जिस तरह अभी पाकिस्तान ने वर्ल्ड कप खेलने जाना है इंडिया के लिए, उसके लिए भी हमने एक कमेटी बना दी है जी मेंबर पार्लियामेंट्स की, जो कि ये रिव्यू करेंगे कि जी क्या पाकिस्तान को जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। तो ये भी एक फ़जूल की कार्रवाई है, क्योंकि इसमें हमें ये पता होना चाहिए कि उनका कोई रोल नहीं है पार्लियामेंटेरियंस का इस बात का फ़ैसला करने में कि पाकिस्तानी cricket टीम दौरा करेगी या नहीं। ये सिर्फ cricket बोर्ड का फ़ैसला है, cricket बोर्ड का ये डोमेन है कि वो फ़ैसला करे कि पाकिस्तानी cricket टीम को वर्ल्ड कप खेलने जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। और वो जो कमेटी बनाई है उसमें माशाअल्लाह से पाकिस्तान cricket बोर्ड का कोई नुमाइंदा ही नहीं। तो इसलिए ये जो हमें गवर्नमेंट का एम्बिट जो है गवर्नेंस इशूज़ से जो Sports रिलेटेड हैं वो सिर्फ वही लोग उनका फ़ैसला करें जो Sports रिलेटेड हैं और Sports ओरिएंटेड हैं, क्योंकि वो Sports को बेहतर समझते हैं, उसकी टेक्निकलिटीज़ को बेहतर समझते हैं, तो वही उस पर बेहतर फ़ैसला कर जाते हैं, बजाय इसके कि हम कोई ब्यूरोक्रेट या कोई सियासतदान को बीच में ऊपर बिठा दें जिनको ना गेम की भी समझ है, ना जिनको ग्राउंड रियलिटीज़ का इतना पता है, ना वो उन ग्राउंड रियलिटीज़ के साथ सिंक में है। तो इसकी वजह से गेम का भी नुकसान होता है, टाइम भी वेस्ट हो जाता है, पाबंदी भी पाकिस्तान पे लग जाती है और फिर तीन महीने बाद हम बड़ा अफसोस कर रहे होते हैं, वो जी बड़ा बुरा हो गया, हमें पाबंदी लग गई, हम वो टूर्नामेंट नहीं खेल सके, हमारा ये मसला हो गया। तो पहले ही एक मुल्क है जिसमें इतने सारे मसले हैं, तो खेल एक वाहिद ज़रिया रह गया जिसके थ्रू लोगों को थोड़ी खुशी और एक बेहतरी का एहसास होता है। तो बराए करम उसमें जो है इस तरह के आप मसले ना क्रिएट करें जिसकी वजह से जो ये खुशी का ज़रिया है ये भी लोगों से छिन जाए। तो इस हफ्ते की एपिसोड के लिए यही, आपसे अगले हफ्ते मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।